आईपियल 2021 की जो वीनर बनी है चन्य सूपर किंग उसके बाद दब ये सबाल खारा होने लगा है कि जो आईपियल 2022 के लिए टीम होगा वो चन्य सूपर किंग का टीम किस परकार से होगा क्यूंकि आप लोगों को भी पता होगा कि दो नई टीम आ रहे हैं जिसके बाद बीसे कुल मिला करके एक टीम कितने प्लेयर्स को रिटेन कर पाएगी यह सबसे बड़ा सवाल है और मेहनर सिंग दोनी ने भी यही का था कि जो हमारे आगे की फ्यूचर्स होगी वो इसी पर डिसाइड होगा कि यह जो बिसी सी आई हो क्या रूल बनाती है कितने प्लेयर्स को जो र प्लानिंग है उस पर कोई ठोस निरने ले पाएगी और मेहनर सिंग धोनी नहीं जैसा कि आप लोगों पता होगा कि जो आई प्ल 2020 की फाइनल मुकाबला हुआ उसके बाद पोस्ट मैच पर जिंटेशन में मेहनर सिंग धोनी ने कहा कि जो हमारा अभी भी का टीम है उसमें अगर आप कोड़ प्लेयर्स को देखाएगे तो यह पिछले दस साल से हमारे साथ जुड़े हुए हैं यानि कि अभी तक जो सी एसके की परमुख खेलाडी है वो पिछले दस साल से जुड़े हुए है और मेहनर सिंग धोनी ने बिल्कुल असपश्ट तोर पड़िये कहा कि अब जो नई टीम बनेगी वो अगले दस साल को मध्य नजर रखते हुए बनेगी यानि कि जो अभी टीम में खेलाडियों को पिक किया जाएगा वो कम से कम अगले दस साल तक खेले दस साल तक के लिए टीम में रहे उस परकार चे जो है टीम की चेन होगी तो कहीं कहीं सी ए यहारु करेंगे और किनकिन खिलाडियों को रिलीज करेंगे जो ही है इसके एलाबा अगर हम बात करेंगे इसमें कोई डोनाए नहीं है कि वो सार्दूल ठाकूर को टिम में रिटेन करें क्योंकि रिटेंशन की जो लिस्ठों की वह बहुत कम होगी ज्यादा तीन से पाच खेलाडियों को ही एक टिम रिटेन कर पाएगी तो इसे में सियस्के की जो काम भी बहुत मुस्किल होने बाला है और उनके पास मेंदर सिंधोनी सुरेश राहिना जैसे सेनियर प्लेड है जो की शुरुवात से चन्य सुपरकिंग के साथ जूरे हुए है तो उन दोनों को भी रिटेन करने का प्रेसर कही नएक चन्य सुपरकिंग के उपर होगा तो चन्य के लिए जो उनका योगदान है उसकी बात ही हम नहीं कर सकती क्योंकि जबरदस तरीकी से वो रन बनाते हैं शुरुआत में आखर के रन बनाते हैं और टीम को एक मजबूल सुरुआत देते हैं कंसिस्टेंट प्लेयर हैं वही डीजे बरावो मुश्किल समय में टीम को लिकाल करके CSK को जीत दिलाते हैं इसके अलावा अगर हम बात करें तो उनके साथ और भी कुछ जैसे नाम है जैसे कि मौई नाली हो गए जैसे कि अगर हम बात करें तो इस लिस्ट में नाम सामिल हो जाएगा सैम करन की तो कहीं न कहीं CSK के पास ऐसे ऐसे मैच विनर से जिसको CSK ड बात करें तो यह कहीं न कहीं बहुत जादा सोच विचार करके इस पर फैसला लिया जाएगा और आखरी फैसला तो टीम मैनेजमेंट और मेहंदर सिंग धोनी का ही होगा और सबसे बड़ा सवाल यह भी है कि क्या आगले सीजन में मेहंदर सिंग धोनी बतौर प्लेयर चने स देले बाते हैं तो जैसे रहेंगे कि इस तरीदर को आगे बढ़ना है अगले एपियल के लिए उसके बाद जो इस्तितिया है वो साफ होती चली जाएगे कि चर्णी सुपरकिंग किस तरीके से डिसी चल लेगी और किसकी खेलाडियों को रिटेन करेगी लेकिन जो कुछ रिटेंशन के अगर हम बात करें जो कि बिल्कुल कानफॉर्म है तो उसमें आप मा नाम है जिस पर चर्णी सुपरकिंग विजार करेगी कि उनको किसी भी तरीके से टीम में रखा जाए या फिर ऑक्षन में किसी भी हाल में इनको खरेद नहीं है तो इस परकार से सिसके आगे बढ़ सकती है आलाकि आपके हिसाब से कौन से ओती नाम है जिसको सिसके को जरू बताईएगा फिर मिनेंगे जैसे हिस्ते जुरू हुई कोई भी अपडेट आएगी बनेड़ी अमरे साथ चानल को जरूर सस्क्राइब कर दें बैल आकन को जरूर प्रेस कर दें वीडियो को ज्यादा लाइक कर सेर्ज जरूर करें नमस्कार धन्यवाद